मैंने स्वामी नर्सरी के फेस्बुक पेज से एर लेट पॉमगरे ने प्लांट्स ओर्डर किये थे चलिए देखते हैं उन्होंने जो पार्सिल भेजा है इसमें क्या-क्या है ये गाए और बगरी का मैनियार है जो कि एक बहुत ही अच्छा और्गैनिक फर्टिलाइजर है पॉमगरेंट प्लांट्स के लिए ये 50 रुपीज पर केजी पे स्वामी नर्सरी साथ ऑनलाइन मगवा सकते हैं और ये भगवा वैराइटी के अनार के पॉध हैं जो कि 20 रुपे पर पीस की कॉस्ट पर अविलेवल है अनार को कई प्रकार से लगा सकते हैं जैसे कि बीच से ग्राफ्टिंग करके या फिर गुट्टी बांद कर पॉध तयार करकर इसे हम एर लेरिंग मेथर्ड भी कहते हैं इस तरह पॉध लगाने से एर लेड प्लांट बदर प्लांट जैसे साल भर के अंदर फल और फूल देना शुरू कर देता है जबकि बीच से लगे पॉधे पर फल और फूल आने में 5-7 साल लग जाते हैं अच्छी क्लियरली आप देख सकते हैं इसके रूट्स को और जब आप इसे प्लांट करना स्टार्ट करेंगे तो दो महीने तक हम इसकी पॉध तियार करेंगे और फिर उसके बाद हम इसे जमीन में आ कहीं पर लगा सकते हैं इसे यह बाकी के पेड़ है हम इने भी खोल करके और प्लांट करेंगे और हाफ पार्ट खार लिए अब इस दोनों को हम मिला लेंगे बारिश के समय बेस्ट सीजन रहता है किसी भी नए पॉधे को लगाने के लिए और अभी बारिश का मौसन चल रहा है तो इस मौके का पूरा इस्तमाल करें और इन प्लांट को मंगाए और अपने घर में इने प्लांट करें देखना कि आने वाले समय में जब यह प्लांट अफैसें के बढ़ा होगा त्यार हो जाएगा तब बहुत अच्छ हो जायाइगा तो हमारे म अरे मिटी तयार हो गयी है हमने ये प्लास्टेक बैग लिए हैं आपको Tucson थैयार किकरी जाती है तो प्लास्टेक बैगें पहले बम ईन्हें लगाया जाता है जिससे के 2-3 महीं इसमें अच्छे सी ग्रो हो जाए और फिर हम इने जमीन में या अपने गार्डन में आप लगा सकते हैं तो इसमें आप देख सकते हैं अच्छे से होल्स बने हुआ हैं यह द्रेनेज सिस्टम पेड करता है बहुत अच्छा आप इसमें मिट्टी डालेंगे सिंप्ली इसको बीच में थोड़ी जगा करके इसे इसमें डाल देना है और प्लांट कर देना है उपर से मिट्टी डालेंगे तो यह आपका भगवा कॉलिटी के अनार के पेड़ की पौद लग चुकी है इसे पानी देना तो हम इसमें पानी डालते हैं दो महिने के लिए दो से तीन महिने के लिए इस प्लांट को हम इसी के अंदर रखेंगे जब इसकी पौद तयार हो जाएगी उसकी बाद आप इसे जमीन में लगा सकते हैं इस दर मियान आपको इसे छाया में रखना जहां पर इनडायर्क धूप हाए या पिसी बड़े पेड के नीचे रख सकते हैं या फिर मैं फ्लाट में रहती ho तो मैं से अपनी बालकरी में रखuhan意 में रखोंगी तो फ्रेंट्स विपेस अभी और भी पौधे हैं मैंने बाकी के समय में उनको भी प्लांट कर दूंगी जैसे आप देख सकते हैं लेकिन अभी मैंने ये आपको दिखाने के लिए दो पौधी लगाएं और भगवा कॉलिटी अनार का बेस्ट कॉलिटी होता है मैंने आपको पहले भी बताया था इसका पौधा इतना सस्ता और इतना अच्छी कॉलिटी का आपको आपकी लोकल नश्री पे मिलना बहुत जाद और उगा सकते हैं आप ये पौधे जरूर एक बार मंगा के ट्राय करिए स्वामी नर्सरी के फेस्बुक पेज पर जाए और और करें विदिन 3-4 डेज इंडिया में आप कहीं भी हो आपको ये पार्सल रिसीव हो जाएगा जरूरी ने कि आप किसी खेत में जाकर ही प्लां इन सबकों में शेयर करूंगे और सब लोग हम लोग ट्राय करेंगे अपने घरों में किस तरह ये लगता है किस तरह ये बड़ा होता है इसकी अपडेट्स में आपको दूंगी दो महीने बाद फिर से में इसकी अपडेट्स दूंगी आपको कि पौधा कितना बड़ा किस तरह इसने ग्रोग किया और किस तरह इसमें पतियां आती हैं किस तरह इसमें फूल आते हैं और फिर इसके बाद इसकी किस तरह केर करनी है फ्रेंड्स अनार के पौधी लगाए हुए एक हफ़ता हो चुका है और इन पौधों में अब आप ग्रोथ देख सकते हैं किस तरह इसमें छोड़ छोड़ी पतिया आना स्टार्ट हो गई हैं इस तरह मैं इन पौधों की अपडेट्स आपको देती रहूंगी हमसे जूड़े रने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और बेल पटन दबाना ना भूलें थैंक्स फर वाचिंग